पास में जाकर कितना भी सच जाने की कुशिश करें पर जिस आदमी के साथ वो चीज़े हुई थी वो ही सच बता सकता है हेलो फ्रेंट्स आज के हमारी मुवी नैटली ये 2010 की एक मिस्ट्री रोमेंस मुवी है ये इसी थीम पर बेस्ट है एक स्कॉल्प्टर और इसका स्टूटन्ट ये दस साल बात मिलते है दस साल पहले की एक लड़की को लेकर है मिस्ट्री है तो इसे अंतक जोरू देखेगा अगर आपको वीडियो अचा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजे इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है बिन अगजिदरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम है जून हुक एक स्कल्प्चर आर्टिस्ट है आज उसका एक्जिबिशन था तो सारे स्कल्प्चर बिक गए उसने सिर्फ एक स्कुल्प्चर को सेल नहीं किया इसका नाम है Natalie क्योंकि Natalie उसके लिए बहुत important है June Hill की एक कलीग है इसका नाम है Hurim Hurim उसके पास आती है उसके बहुत है कि आपका एक student है जो आपसे मिलना चाहता है क्या मैं उसे मना करतू June Hill कहते कि उसे आने दो थोड़ी दिर में जब Hurim घर जा रही थी तो इस student को notice करती है इसका नाम है मिन्वू वो मिन्वू से पुछती है तुम यहाँ आए क्यों हो मिन्वू कहता है मुझे Natalie बाई करनी है Hurim कहती है कि वो sell नहीं करेंगे वैसे वे तुम क्यों बाई करना चाहते हो मिन्वू कहता है कि Natalie को लेकर मेरा एक secret है जो उसे नहीं बताएगा June Hugh Natalie को देखकर गुसा था उसे तोड़ने की कोशिश करता है पर कर नहीं पाता क्योंकि उसका best piece of art यह है थोड़ी दिर में मिन्वू के पास पहुचा वो लेट हो चुका था June Hugh कहते है exhibition खतम हो चुका है पहता है मुझे आपके काम के बारे में लिखना है June Hugh इसमें थोड़ा भी interested नहीं होता तो मिन्वू कहता है मैं आपके class में था मुझे नैटली की बारे में जानना है मिन्वू नैटली के sculpture को देखता है और कहता है ऐसा लगता है कि जिन्दा है इसी का weight कर रही है उसने पूचा नैटली की पीछे real model कौन थी June Hugh कहता है ऐसी कोई भी model नहीं है June Hugh मिन्वू से कहता है तुम लोग के art पर critique करते हो उनसे comment लेते हो यानि कि कुछ controversial बन जाए ये किस तरह का job है मिन्वू कहता है कि मैं आपके art को appreciate करता हू इसी वज़े से उसकी कोई value है June Hugh कहता है तुम्हे artist की value पता नहीं है मिन्वू कहता है जिस तरह के से मैं artist की value नहीं करता उसी तरह के से आप woman की value नहीं करते ये सुनकर June Hugh सप्राइस था वो पुछता है क्या तुम होरिम के बारे में बात करे हो उसे मेरा art पसंद नहीं आता क्योंकि वो मेरे प्यार में है वो मुझे पार नहीं सकते वो मेरे work के बारे में review दिया करती थी वो और भी जादा interested हो गई हम दोने में relationship हुई उसने मुझे पात तो लिया पर वो frustrated हो चुकी थी उसे पता था कि मैं हमेशा के लिए किसी और से ही प्यार करता रहूंगा मैं पुरी तरीके से उसका नहीं हो पाऊंगा इसलिए सारा frustration वो मेरे काम पर निकालती है उसने मिनू से कहा तुम्हारी शादी हो चुकी होकी अपनी wife से तुम शायद बहुत प्यार करते हो जी वज़े से तुम इन सब बातों के बारे में पता नहीं तुम बहुत ही serious लगते हो तो शायद कभी तुमने अपनी wife पर cheat भी नहीं किया मिनू कहता है सारे आदमें तुम्हारी तरा नहीं होते है कुछ कपल एक दुसरे के साथ ही खुश होते है जी नू कहता है कि अगर ऐसा है तो इस country में timber से जादा mortels क्यों है वो एक housewife के बारें बताता है कहता है उसका husband 11 बज़े चला जाता था तो मुझे call करती थी ऐसे ही बहुत सारी housewives का affair जलता है तुम्हें क्या बता शायद तुम्हारी wife का भी affair जल रहा होगा इस पर मिनू को गुस्सा आ कया था तो उसने control कर लिया मिनू बुशता है अपने 10 साल पहले कहा था क्या आप कोई भी sculpture create नहीं करेंगे इसके बात क्या हुआ जूनू क जूट कहता है जूनू कहता है कि मैं एक artist हूँ मेरा मन हमेशे बदलता रहता है पर ये बात जूट थी इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा मिनू ने कहा हर एक art की prize होती है उसने अलग-अलग sculptures की prize बताई उसने कहा कि मैं बाई करना चाहता हूँ वो prize के बारे में ज़्यादा सोचता नहीं जूनू कहता है नैटली मेरे लिए बहुत special है इसे में कोई भी prize नहीं दे सकता जूनू क समझ गया मिनू सिर्फ review में interested नहीं है उसके यहाँ आने का reason कुछ अलग है मिनू ने फिर से पूछा नैटली कोन है ये सब आते हियोरिम सुन रही थी और के पास आई और कहा मैं नैटली हूँ जूनू कहता है तुम कभी भी नैटली नहीं बन सकती इससे हियोरिम को बहुत ही हर्ड में सुस हुआ वो इसे नीचे गिरा देती है पर मिनू भागते हो जाता है वो इसे बचा लेता है अब जूनून 10 साल पहले की बात बताना स्टार्ट करता है गहता है मुझे वर्ल्ड का सबसे ब्यूटिफुल स्कप्चर बनाना था इसके लिए मैंने बहुत राइक किया हियोरिम भी उसकी मॉडल बनी पर सब कुछ उसे एमिटिशन लगता था किसी में भी वो बात नहीं थी उसने महीनों लगा दिये पर फिर भी वो को स्टार्ट नहीं कर पाया उन देनों जून हुक ये उनिवर्सिटी में पढ़ाया करता था कॉलिज में डांस प्रैक्टिस चल रही थी उसी वक्त उसने फर्स टाइम मिरान को देखा वो उसे बहुत ब्यूटिफुल लगी बाद में मिरान जून हुक के एक लास में आई मिरान को देखकर जून हुक इंस्पायर्ट हुआ वो मिरान की ब्यूटी पूरी तरीकी से स्कल्प्चर में उतारना जाता था इसके बाद सेमिस्टर का एंड आ चुका था अपने बुक पर ओटोग्राफ लेने के लिए मिरान जून हुक के पास आई जून हुक कहता है कि मैं इस पर क्या लिखू वो गहती है तुम मुझे चाहिए हो मैं चाहती हूँ कि आप मेरा स्कल्प्चर बनाओ मेनु कहता है कि आप जूट बोल रहे हो मिरान ऐसा कभी भी नहीं करेगी इस बात को इग्णोर करकर जून हुक आगे बढ़ता है जून हुक फिर मिरान को अपने स्टूडियो में लेकर गया उसकी ब्यूटी सही तरीके से दिख पाए इसी पोजिशन उसे दी इन सब शीजों में एक दुसरे के पास आ गए थे दोनों इंटिमेट हो गए जून हुक कहता है हमारा प्यार टाइम के साथ स्ट्रॉंग होता गया वो मुझे बहुत एकसाइट करती थे मैं बार बार दिन रात उसे प्यार कर सकता था मैं मर भी जाता फिर भी उससे ही प्यार करता मिन्व फिर से उसे इंटरप कर देता है कहता है कुछ भी जूट मत बोलो अगर तुम उससे इतना प्यार करते थे तुसे शादी क्यों नहीं की जिस मिरान को मैं जानता हूँ बहुत ही अलग थी वो प्यूर थी, मिस्टिकल थी जैसे किसी पोरानी कथा से आई हो वो माना एक ब्यूटिफुल पेंटिंग से खुच चल कर बाहर आई हो मिन्व ने नोटिस किया था जब भी जून हुग मिरान के पास होता था तो अनकमफडेबल हो जाती थी एक दिन मिन्व ने मिरान को अप्रोच किया उसे कहा, वे तुमारी बहुत अच्छी से पेंटिंग मना सकता हो क्या तुम मेरी मॉडल बनोगी मिरान को भी अच्छा लगा था पर तभी जून हुग इनकी बीच में आ गया मिन्व को लगता है जून हुग ने मिरान से कहा था मुझे तुम चाहिए हो वो फिर मिरान को जबर्दस्ति उसके स्टूडियो में लेकर गया अपने आर्ट के नाम पर उसे जबर्दस्ति की प्रेजिन में जून हुग मिवू से कहता है तुम तुमारी memory को distort कर रहे हो तुमें जो लगता है ऐसा कुछ भी नहीं था मिनू कहता है तुमारे age बढ़ चुका है तुम उसे अपसेस्त है तो इसी वज़े से अपने mind में कोई भी love story पना ली है तुमने सिर्फ उसका फायदा उठाया जब तुमें बुरा लगा तो उसे छोड़ दिया जोनू कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जिसा टाइम गुजरता गया तो हम एक दूसरे में सिर्फ physical pleasure ढूडने लग गए थे मैं उसका addicted हो गया और वो भी एक दिन मिरान ने पूछा कि आप मुझसे शादी करना चाते हो जुनू कहता है हमें ऐसा सोसाइटी की वज़े से करना पड़ता है हमारे प्यार को कोई भी definition देने की ज़रूत नहीं है वो मिरान के साथ सिर्फ living relationship में रहना चाता था उसे ये नहीं पता था मिरान पेगनन्ट है मिरान ने फिर भी इसे accept कर लिया था हमेशा एक दूसरे में खोए रहते थे बाकी कोई भी चीज इने करना अच्छा नहीं लगता था जैसे कि हमां पता है जुन हुख उन दिनों Natalie create कर रहा था मिरान की वज़े से वो इस पर concentrate नहीं कर पाया उसका frustration बढ़ता जला जाता है मिरान को भी ये बात समझ में आके एक दिन जब एक साथ है तो जुन हुख सोया हुआ था Natalie से कहती है अब मैं तुमारी लाइफ से चली जाओंगे तुमें 10 साल का वक्त दूंगे इसके बाद फिर से तुमारे पास आऊंगे एक्शुल में जुन हुख जगा हुआ था उसे प्रिटेंड करता है कि वो सोया हुआ है ये सब बाते सुनी वो उसने उसे रोका नहीं मिनू प्रेजिन में कहता है कितने पागल हो आज 10 साल कम्प्रीट होने वाले है तुम अभी भी उसका वेट कर रहे हो वो शायद तुमें भूल भी चुकी है जुन्यू कहता है तुम मुझे क्यों पागल बोल रहे हो तुम भी तुम मिरान से वन साइड़ प्यार करते थे 10 साल बाद तुम भी यही हो मिन्वो फिर अपनी स्टोरी बताना स्टार्ट करता है जब मिरान और जुन्यू का ब्रेक अप हो गया तुम मिन्वो हमेशा मिरान के साथ ही होता था मिन्वो ने रियलाइस किया मिरान का ब्रेक अप हो चुका है पर फिर भी वो पूरी तरीके से उसकी नहीं बनेगी वो बहुत सैट थी प्रेजेन में जुन्यूग मिनू से कहता है तुम्हे कह लगता है तुम उसे मुझसे ज़ादा अच्छे से समझते हो मिनू कहता है वो मेरी अव वाइफ है इसे जुन्योग सप्राइस्ट हो गया मिनू ने फिर अपनी स्टोरी कंटीनू की मिनू हमेशा से मिरान से बहुत प्यार करता था तो एक दिन मिरान उसके पास आई उसने पूछा क्या तुम उससे प्यार करते हो मिनू हा कहता है वो पुछती है क्या हमेशा करते रहोगे मेनूने कहा मरने के बाद भी मिरान कहती है कि मैं अभी भी किसी और से प्यार करते हूँ क्या फिर भी तुम उसे प्यार कर सकते हो मेनून कहता है मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता इन दोनों ने फिर शादी कर ली प्रेजर में जुनियो कहता है मीरान के लिए मैंने 10 साल वेट किया हमेशा उसके लिए तड़पता रहा और वो मजे कर रही थे तुमारे साथ ते खुश थे वो उसे हिट करने लगता है कहता है नैटली मीरान नहीं है एसे एक लड़की के साथ मैं सोया था उसे का स्टैचू बना दिया है वो हर्ट है इसी वज़े से सब बाते कर रहा था उसने कहा जाओ और तुमारी वाइफ को बता दो कि मैं सब कुछ बाते वापस लेता हूँ उसके साथ बिता हुए टाइम को मैं मीनो कहता है कि मैं उसे बता नहीं पाऊंगा क्योंकि उसकी डेथ हो चुकी है जुन हुक को यह सुनकर बहुत बुरा लगा अब हमें पता चलता है कि एक्चुल में हुआ क्या था जैसे कि हमें पता है कि मीरान जुन हुक की वाज़े से प्रिगनन्ट थी तो उसने मिनुह से शादी कर ली थी थोड़ा टाइम बीट कया फिर मीरान को पैदा चला कि उसे कैंसर है अब उसके पास च्वाइस थी एक तो बेबी जिन्दा रह सकता है या वो मेनुह कहता है कि हम बेबी का अबोर्शन कर लेंगे तुम्हें जीना बहुत इंपॉर्टन्ट है तुम फिर से पेगनट रह सकती हो मीरान उसे मना करती है कहती है यह मेरा फर्स्ट वेवी है यह जुन हुक के पैर की निशानी थी तो उसे मिटाना नहीं चाहती थी मीरान की डिलेवरी तो सक्सेस्फुल हुई तो उसके बाद पुरा कैंसर उसके बॉड़ी में फेल चुका था मीनु हमेशे उसका खैल रखा करता एक दिन मीरान ने उसे सौरी कहा सब चीजों के लिए यह एक दूसरे को लास्ट टाइम आई लव यू कहता है मीरान अपने बेटी के साथ खेल रही थी तभी उसकी डेथ हो गई प्रेजिएंट में जुन्हुक कहता है क्या तुम मुझे माफ कर सकते हो मीनु ने कहा मीरान तुमारा लास्ट तक वेट कर रही थी वो जब मरने वाली थी तब उसने जुन्हुक को लेटर लिखा था यह लेटर मीनु ने निकाल लिया यह कभी जुन्हुक के पास पहुची नहीं पाया यही लेटर वो दस साल बाद जुन्हुक को वापस करता है इस लेटर में मीरान ने लिखा हुआ है कि मैंने तुमसे जो प्रॉमिस किया था मैं तुमसे दस साल बाद मिलूंगी अब वो पॉसिबल नहीं जुन्यू के सब पढ़कर बहुत रोता है उसने मिनू से कहा कि मेरी बीटी को कभी मुझसे मिलाने के लिए लेकर आओके मिनू इस पर कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है जुन्यू को मिरान की सब कुछ बाते याद आई नैटली ये मिरान की ब्यूटी कैप्चर करने का सिर्फ एक ट्राय था अपने आर्ट में तो सक्सिस्फुल हो गया पर उसने मिरान को हमेशा के लिए खो दिया एम्बिशन और प्यार इन दोनों में चूस करने की एक दर्दना ट्रैजेडी ये मुवी बता कर जाती है जिससे आप प्यार करते हो कभी भी उसे जाने नहीं देना चाहिए बाकी चीज़े लाइफ में आती रहती है अगर वैसा नहीं किया तो बात में पच्टा ना पड़ सकता है इसे के साथ आज के वीडियो हम खतम करते है और आपको वीडियो चलेगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहतो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दवने मत भूलेगा हम फेसे मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे